गुड मॉर्निंग बच्चों। देखो जो हमने आ, खातों की बाकियाँ याद की थी कि कौन कौन से खाते उधार होते हैं और कौन कौन से खाते जमा होते हैं तो आ, जो हमने याद की थी बाकी उसी के बेस पे हम ये वाला सवाल करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच है श्री ब्रिज मोहन का तारीख इकतीस तीन दो हज़ार सोलह के दिन का सकल तलपट। आपको पहले इस तरह से हेडिंग लिखनी है उसके बाद में इस तरह से सकल तलपट का फॉर्मेट बनाना है। यहाँ हमने लिखा है उधार बाकी रकम जमा बाकी और रकम, ठीक है? और हमारा ये सवाल है पेज नंबर 239 के ऊपर, सवाल नंबर पाँच ये दिया गया है, ठीक है? मैं इसमें से एक एक एंट्री पर एक एक खाते का नाम पढ़ूँगी और वो उधार होगा या जमा होगा वो हम लिखते जाएँगे, ठीक है? तो आ, पहला जो दिया है प्रारंभिक स्टॉक तो देखिए प्रारंभिक स्टॉक की उधार बाकी होती है। ठीक है तो हम यहाँ ऐसे लिख देंगे, प्रारंभिक स्टॉक सात हज़ार आठ सौ, उसकी कौन सी बाकी होती है? उधार बाकी। फिर आपको सेकंड नंबर पे दिया है गिरवी मुक्त संपत्ति। मैंने आपको कहा था कोई भी संपत्ति हो तो संपत्ति की उधार बाकी होती है मतलब जो संपत्ति है वो हम किस तरफ़ लिखेंगे? उधार की तरफ़ लिखेंगे। तो हम, सॉरी, लिखा है गिरवी मुक्त, तो हमें पहले आ, चलो हम लिख देते हैं संपत्ति और उसको ब्रैकेट में कर देते हैं गिरवी मुक्त। एक्चुअली वो तो ब्रैकेट में करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने संपत्ति लिख दिया था तो मुझे काटना ना पड़े इसलिए मैंने उसे ब्रैकेट में कर दिया है। बाकी आप तो गिरवी मुक्त संपत्ति ऐसा ही लिखना, पंद्रह हज़ार की अमाउंट। फिर दिया फुटकर देनदार, देनदार भी हमारी संपत्ति है तो संपत्ति की भी उधार बाकी आएगी। फुटकर देनदार कितने लिखे हैं? छः हज़ार, तो वो छः हज़ार हमने उधार में लिख दिए। कारखाना खर्च, मैंने आपको कहा था किसी भी तरीके का खर्च है तो वो उधार होता है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे कारखाना खर्च, अमाउंट है आठ सौ रुपये, उधार में हमने लिख दिया। फिर दिया है कच्चे माल की खरीदी, तो खरीदी की भी उधार बाकी होती है। कच्चे माल की खरीदी, कच्चे माल की खरीदी कितनी है?
सात हज़ार पाँच सौ। तो हमने लिख दिए सात हज़ार पाँच सौ। फिर कारखाना भाड़ा, हमने कारखाने का भाड़ा चुकाया है तो वो भी हमारे लिए खर्च है। तो खर्च की भी हम क्या करेंगे? उधार बाकी। कारखाना भाड़ा कितना है? सात सौ रुपये। हमने यहाँ लिख दिया सात सौ रुपये। फिर दिया है बट्टा दिया। दिया बट्टा भी धंधे के लिए खर्च कहलाता है। तो खर्च की उधार बाकी, इसलिए हम उधार की तरफ़ लिखेंगे। बट्टा दिया कितना है? चार सौ रुपये। उसके बाद है फुटकर लेनदार। लेनदार है वो हमारा दायित्व है तो दायित्व की जमा बाकी होती है। दायित्व की कौन सी बाकी होगी? जमा। इसलिए हम फुटकर लेनदार को लिखेंगे जमा में। फुटकर लेनदार, उसकी जमा में हमने बाकी लिखी है। आ, फुटकर लेनदार है दो हज़ार। अमाउंट में हमने लिख दिया दो हज़ार। फिर लिखा है डूबत ऋण अनामत। देखो कोई भी अनामत होगी ना तो वो जमा की तरफ़ उसकी बाकी होगी, अनामत की बाकी जमा में आती है। तो हम लिख देंगे डूबत ऋण अनामत जमा की तरफ़ डेढ़ सौ रुपये। फिर है कमीशन चुकाया, हमने कमीशन चुकाया है मतलब वो हमारा खर्च है, और खर्च की कौन सी बाकी होती है? उधार बाकी होती है। तो हम लिख देंगे कमीशन चुकाया पाँच सौ रुपये। फिर दिया है ऑफिस खर्च। देखिए उसके नीचे सलंग आपको दिया है ऑफिस खर्च, मुसाफरी खर्च, तो दोनों खर्च हैं मतलब के उधार बाकी, खर्च की बाकी उधार होगी। हम लिख देते हैं ऑफिस खर्च, ऑफिस खर्च है सात हज़ार पाँच सौ, मुसाफरी खर्च, मुसाफरी खर्च जो कि है सौ सौ रुपये। फिर बैंक शेष, बैंक शेष हमारी संपत्ति है, संपत्ति की भी कौन सी बाकी होती है? उधार बाकी होती है। तो बैंक शेष भी हमने लिख दिया, कितना है? चार सौ बीस। हम्म ली हुई लोन, ली हुई लोन हमारा दायित्व होता है और दायित्व की हमेशा जमा बाकी होती है, क्योंकि जो लोन हमने ली है उसको हम चुकाएंगे भी। तो ली हुई लोन वो हमारा दायित्व होने से उसकी जमा बाकी तीन हज़ार रुपये। फिर है शुद्ध बिक्री, बिक्री की जमा बाकी होती है, शुद्ध बिक्री, तो बिक्री है तैंतीस हज़ार, तैंतीस हज़ार। देखो आप जब भी ये एंट्रियाँ लिखोगे, ये खातों के नाम लिखोगे उधार या जमा में, तो आपको अमाउंट सही लिखनी है, क्योंकि अगर अमाउंट में एक आध ज़ीरो कम या ज़्यादा हुआ तो भी हमारा टोटल नहीं आएगा, और टोटल नहीं आया तो उसका मतलब हमारी सकल तलपट गलत हो गई।
अब आगे दिया है प्लांट और यंत्र। तो प्लांट और यंत्र भी हमारी क्या है? संपत्ति। संपत्ति होने से उधार बाकी, प्लांट और यंत्र पिस्तालीस सौ रुपये। फिर मजदूरी, वो भी हमारा क्या है? खर्च है। खर्च होने से उधार बाकी, मजदूरी एक हज़ार रुपये उधार। आवक माल गाड़ी भाड़ा, वो भी क्या है? हमारा खर्च है। खर्च की उधार बाकी, आवक माल गाड़ी भाड़ा हमारा खर्च है नब्बे रुपये। उसके बाद दिया रॉयल्टी। रॉयल्टी भी क्या है? खर्च है धंधे के लिए। रॉयल्टी सौ रुपये, वो भी हम लिख देंगे उधार में। अब लिखा है जावक माल गाड़ी भाड़ा, तो जावक माल गाड़ी भाड़ा जो है वो भी क्या है? हमारा खर्च है, तो हम उधार में लिखेंगे जावक माल गाड़ी भाड़ा कितना है? सौ रुपये है। फिर दिया है पूंजी। पूंजी आ, मैं इस देखिए यहाँ पे भी जगह तो है जमा में लिखने के लिए, ठीक है, तो भले आप यहाँ लिख दीजिए या इस तरफ लिख दीजिए, कोई बात नहीं, मैं यहीं लिख देती हूँ। पूंजी, पूंजी की जमा बाकी होती है। पूंजी हमारी है आठ हज़ार, आठ हज़ार। उसके बाद है प्राप्त बट्टा। प्राप्त बट्टा हमारा लाभ है, फ़ायदा है ना, मतलब हमको डिस्काउंट मिला है, तो प्राप्त बट्टा हमारा लाभ है, लाभ होने से इसकी जमा बाकी आएगी, तो प्राप्त बट्टा तीन सौ साठ रुपये। फिर है बीमा। बीमा वो हमारा खर्च है। बीमा क्या है? हमारा खर्च, तो खर्च होने से बीमा की उधार बाकी कितना दिया है? बीमा का अमाउंट है, बीमा में अमाउंट दी है दो सौ रुपये, तो हमने बीमा में लिख दिए दो सौ रुपये। अब दिया प्राप्त कमीशन, तो प्राप्त कमीशन हमारा लाभ है ना, हमें प्राप्त हुआ है, तो प्राप्त कमीशन ये भी, इसकी भी जमा बाकी आएगी। प्राप्त कमीशन किसी भी तरह से हमें आय प्राप्त हुई है तो उसकी जमा बाकी आती है पंद्रह सौ रुपये। अब आगे दिया है डूबत ऋण। डूबत ऋण ये धंधे का नुकसान कहलाता है। क्या कहलाता है? नुकसान। तो डूबत ऋण नुकसान होने से उसकी उधार बाकी होती है, तो हमने उधार की तरफ लिख दिया है डेढ़ सौ रुपये डूबत ऋण। अब वेतन, वेतन भी धंधे का खर्च है, खर्च होने से उधार बाकी, वेतन एक हज़ार रुपये। अब है कानूनी खर्च, देखो इसके पीछे तो लिख ही दिया है कि कानूनी खर्च, खर्च होने से उधार बाकी सौ रुपये। उसके बाद दिया रोकड़ शेष। रोकड़ शेष हमारी संपत्ति है, संपत्ति की भी उधार बाकी, रोकड़ शेष संपत्ति होने से उधार बाकी चार सौ रुपये। ऑफिस भाड़ा, ऑफिस भाड़ा भी हमने चुकाया है तो ये भी हमारा खर्च है, तो खर्च होने से इसकी भी उधार बाकी।
देखिए, हमने लिखा ऑफ़िस भाड़ा। ऑफ़िस भाड़ा का अमाउंट कितना है? चार सौ रुपये। ठीक है, ये हमारा लास्ट खाता था जो हमने लिख दिया यहाँ पे, ऑफ़िस भाड़ा, उसकी ये खर्च है, हमने खर्च चुका है, इसलिए उसकी उधार बाकी हमने लिख दिए चार सौ रुपये। अब यहाँ पे हमने अपनी सारी एंट्रियाँ कर ली हैं। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ़ टोटल करेंगे, उधार बाकी और जमा बाकी दोनों तरफ़ का टोटल कैसा आना चाहिए, सेम आना चाहिए। तो आप भी करना उसका टोटल, उधार का टोटल आ रहा है अड़तालीस हज़ार दस और जमा का भी टोटल उतना ही आ रहा है। तो जब उधार और जमा का टोटल समान है, मतलब ये हमारी सकल तलपट सही है। ठीक है, तो इस तरह से ये सवाल हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है। और आप लोग उदाहरण में और भी ज़्यादा उदाहरण दिए गए हैं बुक में, तो उससे आप लोग देखकर प्रैक्टिस करना।